Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे American poet Edgar Allan Poe की एक Sonnet के बारे में, जिसका नाम है Sonnet — To Science. इसे 1829 में पब्लिश किया गया था उनकी collection Al Aaraaf, Tamerlane and Minor Poems में। जैसा कि मैंने पहले ही कहा, ये एक Sonnet है और इसकी जो 14 लाइंस हैं वो एक ऑक्टेव और एक सेस्टेट में बांटी गई है। मगर इसकी राइमिंग स्कीम है A B A B, C D C D, E F E F, G G. यानी फ्रेंड्स, अगर आपने नोटिस किया होगा तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो एक पेट्रार्कन Sonnet का है, लेकिन इसकी जो राइमिंग स्कीम है वो एलिजाबेथन Sonnet से मैच करती है। फ्रेंड्स, इस पोएम की थीम है disadvantages and destruction of science, यानी किस तरह साइंस ने लोगों की सोच को बदल दिया है। जिन चीज़ों को पहले लोग एक रिलीजियस या एक मिथिकल वे से देखा करते थे, साइंस के कारण उनका वो नज़रिया बदल चुका है। अब वो हर चीज़ के पीछे जो रीज़न होता है उसे जानने की कोशिश करते हैं। इस बात को आप इस तरह से समझ सकते हैं कि जब आप छोटे होंगे तो तारों को चमकते हुए देखते होंगे और उस समय आपको बहुत सारी कहानियाँ बताई जाती हैं कि वो जो स्टार्स हैं वो आपके रिलेटिव्स हैं जिनकी डेथ हो गई है और वो आपको देखकर शाइन करते हैं। जैसे जैसे आप बड़े हुए आपको पता चला कि इनके पीछे, तारों के चमकने के पीछे आखिर क्या साइंटिफिक रीज़न होता है। तो जैसे जैसे समय बीतता जाता है, साइंस हर एक इमेजिनेशन को हमसे दूर कर देती है। लेकिन पोएट जो हैं वो इस बात के लिए कंप्लेन कर रहे हैं, वो नहीं चाहते हैं कि साइंस उनसे उनकी इमेजिनेशन को छीन ले। एक पोएट के लिए इमेजिनेशन बहुत ज़रूरी है और जो नेचर में वो इमेजिनेशन ढूंढते थे, साइंस ने उसे दूर कर दिया है। फ्रेंड्स, Edgar Allan Poe एक अमेरिकन राइटर, पोएट, एडिटर और लिटरेरी क्रिटिक थे। उनका जन्म हुआ था 19 जनवरी 1809 में। उनकी डेथ हुई थी 7 अक्टूबर 1849 में। वो अपनी poetry और शॉर्ट स्टोरीज़ के लिए बहुत फेमस हैं और साथ ही रोमांटिसिज्म में वो एक सेंट्रल फिगर हैं, यानी कि जो रोमांटिक एज था या जो रोमांटिक पीरियड था उसमें उनकी पोएम्स और स्टोरीज़ ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। उनकी फेमस वर्क्स में Annabel Lee, A Dream Within a Dream, The Raven, The Murders in the Rue Morgue, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पे आते हैं और इसे रीड कर समझने की कोशिश करते हैं।
Science, true daughter of old time thou art, यानी पोएट यहाँ पर डायरेक्टली साइंस से कन्वर्सेशन कर रहे हैं और उन्होंने साइंस को पर्सोनिफाई किया है। साइंस क्या है? वो एक फीमेल, एक लड़की की तरह है जो कि पुराने समय की बेटी है। यानी पोएट कहते हैं साइंस तुम पुराने समय की बेटी हो, तुम्हारा जन्म जो है वो पुराने ज़माने के जो विश्वास हैं उससे हुआ है, पहले की जो इमेजिनेशन थी उसी ने तुम्हें जन्म दिया है। Who alterest all things with thy peering eyes, यानी तुम अपनी तेज़ आँखों से सब कुछ बदल देती हो। जहाँ भी साइंस का यूज़ किया जाता है, साइंटिफिक वे से सोचा जाता है, वहाँ जो इमेजिनेटिव थॉट्स होते हैं वो दूर हो जाते हैं, इसलिए साइंस जो है सब कुछ बदल देता है। Why preyest thou thus upon the poet's heart, यानी क्यों तुम पोएट के दिल को निशाना बनाती हो, उसका शिकार करती हो, या सिंपली कहें तो क्यों तुम पोएट को उदास करती हो। Vulture whose wings are dull realities, यानी तुम एक वल्चर की तरह हो, एक गिद्ध की तरह हो, और तुम्हारे पंख जो हैं एक बोरिंग यानी सुस्त सच्चाई की तरह हैं। तुम जो हो किसी भी चीज़ के पीछे की सच्चाई को बता तो देती हो, मगर वो सच्चाई बहुत डल होती है, बहुत बोरिंग होती है। How should he love thee और how deem the wise, यानी वो तुम्हें कैसे प्यार करे, कैसे तुम्हें बुद्धिमान समझे। यहाँ ही किसके लिए यूज़ हुआ है तो पोएट के लिए, यानी पोएट खुद अपने ही बारे में बोल रहे हैं कि कैसे वो पोएट जो है वो तुम्हें पसंद करेगा, कैसे तुम्हें बुद्धिमान मानेगा। Who wouldst not leave him in his wandering, जो उसे अकेला नहीं छोड़ेगा उसके घूमने में। यानी पोएट जो है वो अपने रास्ते जाना चाहता है, अपनी इमेजिनेशन को आगे बढ़ने देना चाहता है, मगर साइंस उसे ऐसा नहीं करने दे रहा है। To seek for treasure in the jewelled skies, और पोएट कहाँ अपनी सोच को ले जाना चाहता है तो वो घूमना चाहता है उस आसमान में और अपने ख़जाने को ढूंढना चाहता है। यानी एक तरह से यहाँ इमेजिनेशन कर सकते हैं कि जो स्टार्स हैं वो ज्वेल्स की तरह हैं और पोएट आसमान में जाकर उन ज्वेल्स को, उन ट्रेजर्स को अपना बनाना चाहता है। यानी एक तरह की ये इमेजिनेटिव थॉट है। साइंस के आते ही ये थॉट गायब हो जाएगी और इसीलिए पोएट परेशान है कि क्यों साइंस उसे अकेला नहीं छोड़ता, क्यों उसकी थॉट्स को गलत साबित करने में लगा है।
Albeit he soared with an undaunted wing, ताकि वो उड़ सके अपनी सोच में बिना डरे हुए अपने पंख फैलाकर, यानी उसे किसी बात का डर ना हो, वो जैसा चाहे वैसा उड़ सके अपनी सोच को। कहते हैं ना कल्पना की उड़ान को, तो उसी की पोइट यहाँ पे बात कर रहा है कि वो अपनी कल्पना को, अपनी सोच को उड़ने दे। Hast thou not dragged Diana from her car. Friends, Diana जो है वो गॉडेस ऑफ हंटिंग मानी जाती है ग्रीक माइथोलॉजी में। तो पोइट कहते हैं कि क्या तुमने डायना को उसके कार से, यानी उसकी जो चैरियट है, जो उसकी बग्घी है, उससे बाहर खींचकर नहीं निकाल लिया है? यानी ये जो हमारी इमेजिनेशन थी कि गॉडेस डायना जो है वो एक जगह से दूसरे जगह जाती है और बुरे लोगों का शिकार करती है, लेकिन इस बात को तुमने गलत साबित कर दिया। तो एक तरह से तुमने डायना को उसकी बग्घी से, उसका जो रथ है उससे दूर कर दिया। And driven the hamadryad from the wood. Friends, hamadryad जो होता है उन्हें फॉरेस्ट निम्फ कहा जाता है, यानी एक तरह से कहें तो वो पेड़ों में बसते हैं और फेरीज की तरह होते हैं और उस पेड़ से उनकी ज़िंदगी बंधी होती है। जब तक वो पेड़ सुरक्षित रहता है तब तक वो भी ज़िंदा रहते हैं, पेड़ों के ख़त्म होते ही वो भी मर जाते हैं। लेकिन पोएट कहते हैं कि तुमने उन्हें उनके जंगलों से बाहर भगा दिया है, क्योंकि साइंस ने ये प्रूफ कर दिया कि पेड़ों को ज़िंदा रहने के लिए कोई परियों की ज़रूरत नहीं है, उसे तो धूप चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। तो एक तरह से तुमने जो हैमाड्रायड हैं उन्हें उन जंगलों से भगा दिया है। To seek a shelter in some happier star, ताकि वो किसी सुरक्षित जगह पर जाकर, किसी अच्छे खुशहाल जगह पर जाकर अपनी ज़िंदगी बिताएं जहां तुम ना पहुंच सको, जहां साइंस का असर ना हो। Hast thou not torn the naiad from her flood. Friends, naiad जो होती है वो वाटर निम्फ यानी वाटर फेरीज को कहा जाता है। तो पोएट कह रहे हैं कि क्या तुमने नायड को अपने ही घर से, यानी उस रिवर से, यहाँ फ्लड का मतलब रिवर है, तो उस रिवर से तुमने दूर नहीं कर दिया है। पहले जो इमेजिनेशन थी, जो मिथिकल, अ, सोच थी लोगों की, वो ये थी कि नायड ही जो है वो रिवर्स को कंट्रोल करती है, मगर साइंस ने तो इसे भी गलत साबित कर दिया। तो तुमने नायड से भी उसका घर छीन लिया। The elfin from the green grass. Elfin भी एक तरह के, अ, फॉरेस्ट निम्फ्स ही हैं जो कि घास के मैदानों में हुआ करते थे, या जिन्हें हम एक तरह से कह सकते हैं कि वो छोटे-छोटे गॉब्लिन्स की तरह थे। तो पोएट कहते हैं तुमने उन एल्फिन्स को भी घास के मैदानों से दूर कर दिया है। And from me the summer dream beneath the tamarind tree. और साथ ही तुमने मुझसे मेरा वो सपना जो मैंने पिछली गर्मी के मौसम में देखा था, इस इमली के पेड़ के नीचे, वो भी तुमने मुझसे छीन लिया है, मुझसे दूर कर दिया है। यानी मेरा सपना जो था वो एक इमेजिनेशन था, एक सोच थी, लेकिन तुमने वो मुझसे दूर कर दिया, क्योंकि साइंस साबित कर देता है कि ऐसा नहीं हो सकता। तो तुम मेरे लिए एक एडवांटेज नहीं, एक डिसएडवांटेज हो। एक पोएट के लिए साइंस कभी एडवांटेज नहीं हो सकता, क्योंकि पोएट का तो काम ही है कि वो इमेजिन करे, अपनी इमेजिनेशन को खुला छोड़ दे, और तुम मेरी इमेजिनेशन को रोक रही हो। इस पोएम में जो पोएट हैं वो एक तरह से साइंस पर एक आरोप लगा रहे हैं कि साइंस उनकी पोएटिक एबिलिटी को और उनकी इमेजिनेशन को आगे बढ़ने से रोक रहा है, और इसीलिए पोएट चाहते हैं कि साइंस उनका पीछा छोड़ दे, उन्हें अकेला छोड़ दे। तो फ्रेंड्स, ये थी Edgar Allan Poe की पोएम Sonnet — To Science.